तो हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका GradePlus Teaching App पे। लास्ट क्लास में हम लोगों ने फ्रैक्शन पढ़ा था, फ्रैक्शन के बेस पे क्वेश्चंस लगाए थे। तो आज का जो हमारा नया टॉपिक है वो है average. आज हम लोग देखेंगे कि average यानी औसत क्या होता है। हम लोग इस के बारे में पढ़ेंगे कि औसत हम लोग कैसे निकाल सकते हैं, या हम लोगों का जो टॉपिक दिया गया है average, इसकी मीनिंग क्या है, इसको हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि किसी भी चीज़ का average. Average मतलब नॉर्मली आप लोग समझ लीजिए माध्य, किसी चीज़ को बराबर करना। Average मतलब होता है किसी चीज़ को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना या बराबर करना। तो चलिए लेट्स शुरू करते हैं, हम लोग देखते हैं आज का टॉपिक हमारा average, कि हमारा average क्या है। तो पहले आप लोग बताइए कि average के बारे में आप लोग क्या जानते हैं, average से आप लोग क्या समझते हैं। Average मतलब यही तो होता है ना, किसी चीज़ को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देना। जैसे अगर हमने कहा कि मेरे पास सौ रुपये हैं और मेरे पांच भाई हैं और मुझे आपस में डिस्ट्रीब्यूट करना है सौ रुपये को, तो हम क्या करेंगे, जस्ट सौ को पाँच से भाग दे देंगे और इक्वली बीस रुपये सबके अमाउंट में आ जाएंगे। तो यही तो होता है average कि हमने एक माध्य निकाल लिया, एक औसत निकाल ली कि कितने अमाउंट में हमको ये चीज़ डिस्ट्रीब्यूट करनी है किसी एक फाइनल वैल्यू को। चलिए तो हम लोग देखते हैं average. तो आप लोग हेडिंग डाल लीजिएगा average यानी औसत, या इसे हम लोग माध्य भी कह सकते हैं। चलिए इसको भी हम लोग वैसे ही पढ़ेंगे जैसे हम लोगों ने फ्रैक्शन पढ़ा था। देखिए फ्रैक्शन जब हम लोगों ने पढ़ा था, फ्रैक्शन को हम लोग ने पहले कवर किया, फिर हम लोग ने क्या किया, फ्रैक्शन के बेसिस पे क्वेश्चंस लगाए। ऐसे ही हम लोग भी average टॉपिक पहले कवर करेंगे, पहले average टॉपिक कवर करेंगे, फिर इसी के बेसिस पे क्वेश्चंस लगाएंगे। ठीक है, तो हम लोग पहले टॉपिक शुरू करते हैं। देखिए average और एक टॉपिक बहुत ही आपस में रिलेटेड है, एक एजेस। Average पे मोस्टली एजेस के क्वेश्चन आते हैं, तो हम लोग एजेस के क्वेश्चन ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे। तो जब हम लोग इसका प्रैक्टिस सेट्स लगाएंगे तो हम लोग उसमें एजेस के क्वेश्चन देखेंगे, वहीं से आपका एजेस टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा कि एजेस पे किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि वो मोस्टली average एजेस होते हैं। अगर आपसे कह रखा है किसी फैमिली में पांच मेंबर्स की अगर average एज इतनी है, तो उसमें अगर एक नया मेंबर ऐड हो जाए तो उसकी average एज क्या होगी, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन average के ही बेसिस पे बनते हैं। या हम लोग देख सकते हैं नंबर सिस्टम के क्वेश्चन भी हमारे average पे होते हैं कि अगर कोई भी श्रृंखला दे रखी हो, सीरीज दे रखी हो एन नंबर्स की, एन टर्म्स की, इवन नंबर्स हैं, तो उनका average क्या होगा। तो ये सब हम लोग बहुत ट्रिक से सॉल्व करेंगे, या इसको हम लोग एक सिंप्लीफाई या एक सिंपल मेथड से हम लोग इसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपना टॉपिक average. चलिए हेडिंग डाल लीजिए average. तो देखिए हम लोगों के पास average की एक डिफिनीशन दे रखी है, हम लोगों से average की एक डिफिनीशन दे रखी है, लिखा है average, इसको डाल लीजिए आप लोग हेडिंग average, और हिंदी वाले डाल लें औसत।
हिंदी वाले हेडिंग डाल लें, औसत। तो देखिए चलिए हम लोग देखते हैं अपनी डिफिनीशन क्या दे रखी है हम लोगों को, average यानी कि औसत। चलिए हम लोग डिफिनीशन देखते हैं। लिखा है डिवाइडिंग एनी अमाउंट, दिख रहा है आप लोगों को, डिवाइडिंग एनी अमाउंट और item into equal parts is called average. मतलब किसी भी राशि को या किसी भी मतलब वस्तु को अगर हम लोग उसके इक्वल पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट करें तो वो हमारा क्या कहलाता है, औसत कहलाती है, यानी कि average कहलाता है। या in other words average is also known as mean. अब देखिए मीन का मतलब होता है माध्य, माध्य मीन का मतलब जो हमारा होता है मीन, जो मीन का हमारा मतलब होता है इसको हम लोग कहते हैं माध्य। अब देखिए माध्य हम लोगों ने इसको क्यों बोला, देखिए जैसे अगर हमारे पास कोई भी नंबर्स दे रखा है, जैसे कोई भी नंबर दे रखे हैं, कॉन्जिक्यूटिव नंबर दे रखे हैं, जैसे दो, चार, छः, आठ और दस, अगर हमसे पूछ लिया जाए जो इसका average होगा तो वो उसका मिडिल टर्म होगा, हमेशा उसका मिडिल टर्म ही उसका average होगा। अब देखिए जैसे आपसे कह रखा है कि छः लोग खड़े हैं, जैसे हम लोगों ने देख लिया चार लोग अगर हम लोग माने, पाँच लोग अगर हम लोग माने, जैसे हम लोगों से कह रखा है कि पाँच लोग खड़े हैं, ऐसे ही पाँच लोग खड़े हैं, और अगर हमसे पूछा जाए कि इस, इन पांचों के पास बीस बीस रुपए, हमने सौ रुपए को इन पांच रुपए पांच लोगों में डिवाइड कर दिया, अगर हमारे पास सौ रुपए हैं और हमने इन पांचों में डिवाइड कर दिए वो सौ रुपए, देखिए आपके पास एक क्वेश्चन भी दे रखा है एग्जाम्पल, लेकिन मैं समझाए दे रहा हूँ। जैसे सौ रुपए हैं, अब हमको इस पांचों में डिवाइड करने, तो इसकी वैल्यू क्या है, पांच है, पांच इसकी वैल्यू है, लेकिन हमको डिवाइड करने हैं पांचों में सौ रुपए, तो हम लोग क्या करेंगे, जस्ट सिंपली सौ में पांच का भाग दे देंगे। जब सौ में पांच का भाग देंगे तो हमारे पास आएगा बीस, यानी प्रत्येक के हिस्से में हमारा बीस रुपए आएगा, मतलब प्रत्येक आदमी के हिस्से में हमारे बीस रुपए आएंगे। तो यही तो हमारा average होता है कि हम लोग ने एक बीच की मिड मिडियन मीडियन निकाल लिया, मीन निकाल लिया, माध्य निकाल लिया कि हमारी जो फ्रैक्शन होगी वो हमारी होगी बीस। तो यानी जो हमारे बीस रुपए होंगे ये हमारे प्रत्येक के हिस्से में चले जाएंगे, ये प्रत्येक के हिस्से में हमारे बीस रुपए डिवाइड हो जाएंगे। और इसका जो सम होगा वो हमारा कितना होगा, इसका सम जो होगा वो हमारा होगा हंड्रेड रुपीज। मतलब प्रत्येक आदमी के हिस्से में हम लोगों ने बीस रुपए दे दिए, इसी को हम लोग कहते हैं average निकालना। हमारे पास फाइनल अमाउंट मतलब जो सम था हमारा, जो हमारा सम था वो हमें दे रखा था सौ, और इसको हमको पांच लोगों में डिस्ट्रीब्यूट करना था, तो इक्वली हम लोगों ने average निकाल लिया और एक, एक आदमी का average में निकाला, तो सबके में हम लोग पाँच से क्या बीस से क्या करेंगे, सबको बीस बीस रुपए हम लोग दे देंगे। तो यही हमारा average कैलकुलेट करने का तरीका होता है कि मतलब कोई भी हमारा जो सम दे रखा होगा, अगर हमें उसका average निकालना है तो हमें जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन होगी अपॉन टोटल ऑब्जर्वेशन होंगी उसे हम लोगों को क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है।
चलिए, या हिंदी में हम लोग कह सकते हैं औसत बराबर होता है हमारा राशियों का योग एवं राशियों की संख्या बटे राशियों की संख्या। देखिए, अब देखिए हम लोगों ने क्या देखा, यहाँ पे जब हम लोगों ने सौ से डिवाइड किया, सौ से डिवाइड किया ना, तो हमें प्रत्येक आदमी का हिस्सा आ गया। तो average का मतलब होता है प्रत्येक का हिस्सा। इसको हम लोग एक और टर्म लिख सकते हैं कि average को हम लोग ये कह सकते हैं कि प्रत्येक का हिस्सा। अब ये हिस्सा किसी भी टर्म में हो सकता है। अभी हम लोगों ने यहाँ पे रुपए के टर्म देखा, ये किसी वस्तु के टर्म में हो सकता है, किसी राशि के योग में हो सकता है, ये किसी भी अमाउंट में हो सकता है कि हम लोगों के पास एक सीरीज दे रखी है तो पर्टिकुलर सीरीज का जो average होगा वो क्या होगा, मतलब एक सिंगल का हिस्सा क्या होगा, एक सिंगल की वैल्यू क्या होगी, तो उसी को हम लोग average वैल्यू कहते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे लिखा है लेट्स हैव ए लुक, एक हम लोग इसको भी देख लेते हैं कि ये इमेज हम लोगों को क्या दिखा रही है। देखिए इसमें एक average की डिफिनीशन लिखी है कि average और मीन, average यानी औसत और मीन माने होता है हमारा माध्य, मीन्स टू डिस्ट्रीब्यूट इक्वली। मतलब अब देखिए डिस्ट्रीब्यूट इक्वली तो हम लोग average को क्या लिख सकते हैं, average को हम लोग ये कह सकते हैं बराबर में बांटना। इसको आप लोग लिख लीजिए बराबर में बांटना। इसको हम लोग अपना average कह सकते हैं कि किसी चीज को अगर हम लोग बराबर में बांटें तो वो हमारा क्या कहलाता है, average या माध्य। Average और mean simply means to distribute equally. जब किसी चीज को हम लोग या किसी राशि को जब हम लोग बराबर हिस्सों में बांटते हैं तो वो हमारा क्या कहलाता है, average कहलाता है। और हमारा दूसरा पॉइंट दे रखा है एडिंग और सब्ट्रैक्टिंग, एडिंग और subtracting the same average has no effect on the value of average. देखिए जब हम लोगों के पास average निकल जाता है तो हम लोग जब उसमें कुछ भी सब्ट्रैक्ट करते हैं या ऐड करते हैं तो हम लोगों के average पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। इस पे हम लोग क्वेश्चन देखेंगे, ये एक अलग टॉपिक हम लोग इसको पूरा पढ़ेंगे। जो लाइन है इस चीज को हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे जब हम लोगों के पास कोई वैल्यूज दे रखी हो और एक उन वैल्यूज का average दे रखा हो, तो जब हम लोग वैल्यूज में कुछ भी ऐड या सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे average पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। चलिए अब हम लोग देखते हैं average का फॉर्मूला। देखिए यहाँ पे भी ये दे रखा है कि how can we divide amount of 500 in five people. अब देखिए 500 अमाउंट है हम लोगों के पास, पाँच सौ रुपए दे रखा है, हम लोगों के पास पाँच सौ रुपए दे रखा है, रुपए हम लोगों के पास जो राशि का योग है वो हमें दे रखा है पाँच सौ। अब देखिए पाँच सौ रुपए को हम लोगों को पांच लोगों में डिवाइड करना है तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली पांच से भाग दे देंगे। जब हम लोग पांच से भाग देंगे तो ये हमारा आएगा सौ, यानी प्रत्येक का हिस्सा जो हमारा आया, जो हमारा प्रत्येक का हिस्सा आया वो क्या आया, सौ रुपए आया। तो मतलब एक के हिस्से में क्या जाएगा, एक के हिस्से में सौ रुपए जाएंगे, दूसरे के हिस्से में सौ रुपए जाएंगे, तीसरे के हिस्से में सौ रुपए जाएंगे, चौथे के हिस्से में सौ रुपए जाएंगे और हमारे पांचवें के हिस्से में सौ रुपए जाएंगे। अगर आपको इसको चेक करना है तो इसका योग कर लीजिए, सम कर लीजिए, वो हमारी टोटल अमाउंट के बराबर आ जाएगा। इसी को हम लोग average कहते हैं। Average सिंपली मींस, मतलब average को हम लोग आसान भाषा में कह सकते हैं औसत, या किसी चीज को बराबर हिस्सों में बांटना, वो हमारा औसत होती है। किसी भी चीज को हम लोग इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करें वो हमारा average होता है। तो इस चीज को आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम लोग देखते हैं कि average का फॉर्मूला क्या होता है, या हिंदी वाले अगर इसे लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं। इसे मैं अगर हिंदी वाले लिखना चाहें तो लिख सकते हैं कि औसत बराबर क्या होता है, किसी भी राशि या वस्तु को बराबर हिस्से में बांटना। ये हिंदी वाले लिख सकते हैं, किसी भी राशि या वस्तु को बराबर हिस्सों में बांटना हमारा क्या होता है, हमारा औसत कहलाता है। किसी भी राशि या वस्तु को बराबर हिस्सों में बांटना हमारा औसत कहलाता है। अब देखिए, अब हम लोग देखते हैं कि औसत का हमारा फॉर्मूला क्या होता है। तो औसत का हमारा फॉर्मूला लिख लीजिए। औसत, औसत का फॉर्मूला लिख लीजिए कि औसत बराबर हमारा होता है, या average बराबर हमारा होता है राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। Average बराबर होता है हमारा राशियां, राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। ये हमारा average यानी औसत का फॉर्मूला होता है। अगर हम लोग इसे इंग्लिश में लिखना चाहें तो इंग्लिश में हम लोग इसे समझ लेते हैं। अगर हम लोग इसे इंग्लिश में सीखें तो हमारा जो average होता है वो average बराबर होता है sum of observation upon number of observation. देखिए यहाँ पे लिखा है average बराबर होता है हमारा, अगर हम लोग इसे इंग्लिश में लिखें तो हमारा average बराबर होता है sum of observation upon number of observation.
ये हमारा इंग्लिश में होता है average का फॉर्मूला। आप लोग हिंदी में भी लिख लीजिए और इंग्लिश में भी लिख लीजिए कि average का फॉर्मूला क्या होता है। औसत बराबर राशियों का योग बटे राशियों की संख्या, या average sum of observation upon number of observation, ये आप लोग लिख लीजिए। ये हमारी average की डिफिनीशन है। किसी भी राशि या वस्तु को उसको बराबर हिस्से में बांटना हमारा average कराता है। देखिए हम लोग average में सिर्फ एक ही, ये जो दो फॉर्मूले, इसी फॉर्मूले पे पूरा हमारा average बेस्ड है। तो हम लोग क्या करेंगे, बस average बेस्ड क्वेश्चन लगाएंगे। थोड़ा सा मैं आपको नॉलेज दे रहा हूं कि average क्या होता है, या हम लोग थोड़ा देख लेते हैं average क्या होता है। फिर हम लोग क्या करेंगे, इसके बेसिस पे क्वेश्चन लगाएंगे, क्योंकि हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस। तो हम लोग उस पर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे कि हमारा average क्या होता है। थोड़ा सा आप लोग लिख लीजिए कि average का फॉर्मूला क्या होता है। टाइप्स थोड़े हम लोग पढ़ लेंगे, या कुछ ट्रिक्स होंगी, या कुछ इसके प्रॉपर्टीज होंगी कि average की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, वो प्रॉपर्टीज को हम लोग कैसे यूज करेंगे, या कभी हम लोगों के क्वेश्चन में कुछ प्रॉपर्टीज अगर हम लोगों को दिख रही हैं तो हम लोग उसे कैसे सॉल्व करेंगे। तो वैसे ही हम लोगों को average थोड़ा सा लुक ले लेना है average का, बाकी फिर हम लोग उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। हम लोगों का मेन मोटो ये है कि हम लोगों को क्वेश्चन लगाना आना चाहिए। हम लोगों को जब क्वेश्चन दिखे तो क्वेश्चन को सॉल्व करना आना चाहिए। वो कैसे होगा कि प्रैक्टिस जब हम लोग करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की, तो हम लोग अपने टॉपिक की उतनी ही लिमिटेड उतना ही सीखेंगे जितना हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा। बाकी हम लोग उसके बेसिस पे क्वेश्चंस लगाएंगे। हम लोग अपने टॉपिक से सिर्फ लिमिटेड ही सीखेंगे कि जितनी हम लोगों को फॉर्मूले के यूज होंगे या जिन जिन भी प्रॉपर्टीज का हम लोगों को यूज होगा उतना ही हम लोग यूज लेंगे, बाकी हम लोग उसके बेसिस पे क्वेश्चंस लगाएंगे। चलिए, तो average का फॉर्मूला हम लोग लिख लिया। औसत बराबर होता है राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। इसमें कुछ और फॉर्मूले आप लोग लिख सकते हैं कि अगर हम लोग को यहाँ से राशियों की संख्या लिखानी हो तो संख्या अगर हम लोगों को निकालनी हो तो क्या हो जाएगा, योग बटे औसत हो जाएगा हमारा। आप लोग एक और फॉर्मूला लिख लीजिएगा। जैसे अगर इसी फॉर्मूले में हम लोगों को संख्या निकालनी है, या इसी फॉर्मूले में अगर हम लोगों को संख्या निकालनी है तो संख्या बराबर हमारा क्या हो जाएगा, योग बटे औसत हो जाएगा। संख्या बराबर हमारा हो जाएगा योग बटे औसत। इसको भी आप लोग लिख लीजिए, ये भी आपके अभी क्वेश्चंस में यूज होगा। या हम लोग इसका एक और फॉर्मूला लिख सकते हैं कि हमारा जो योग होगा, जो हमारा योग होगा यानी सम होगा, वो औसत गुणे संख्या होगा।
जो हमारा योग होगा या हमारा जो सम होगा वो average multiplied by number of observations होगा। तो आप इन फॉर्मूलाज को लिख लीजिए कि जो हमारा संख्या होगी वो योग बटे औसत होगी, जो हमारा योग होगा वो औसत इंटू संख्या होगा। अब चलिए, अब हम लोग एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं कि हम लोग average पे एक छोटा सा क्वेश्चन देखते हैं कि हम लोगों से average कैसे निकाला जाता है इस क्वेश्चन पे बेसिस पे। तो जैसे हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है कुछ, जैसे अगर हम लोगों के पास क्वेश्चन कह रखा है कि 10, 20, 30, 40 और 50 का औसत क्या होगा, का औसत। अगर हमसे ये क्वेश्चन दे रखा है कि हमसे पूछा गया है, एक सीरीज दे रखी है कि 10, 20, 30, 40 का औसत क्या होगा, तो सिंपली हम लोगों ने अभी फॉर्मूला क्या देखा था, हम लोगों ने average का फॉर्मूला क्या देखा था कि average बराबर हमारा होता है sum of observation upon number of observations. ये हम लोगों ने average का फॉर्मूला देखा था हमारा कि average का फॉर्मूला हमारा होता है sum of observation upon number of observation, यानी हिंदी में राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। अब देखिए ये हमारे पास सीरीज दे रखी है, इस सीरीज का हमको औसत निकालना है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, औसत बराबर, जब हम लोग इसे सॉल्व करेंगे तो हम लोग सिंपली लिखेंगे औसत बराबर। अब देखिए हमारे पास राशियों का योग क्या है, राशियों का योग से हम लोग ये कहना चाहते हैं कि ये जो सीरीज दे रखी है इसका हम लोगों को सम करना है। तो हम लोग जब इसका सम करेंगे तो लिखेंगे 10, 20, 30, 40 और 50, ये हमारा राशियों का योग हो गया, बटे राशियों की संख्या क्या है, कितने नंबर्स हैं हमारे पास, ये 1, 2, 3, 4 और 5, तो राशियों का जो हमारी संख्या है वो हमारी है 5। अब हम लोग इसे अगर फर्दर सॉल्व करेंगे तो आए 10, 20, 30 और 30 60, 60 40 100, 150 हमारा ये आएगा, 150 जो राशियों का हमारा योग आएगा वो 150 आएगा, बटे हम लोग क्या कर देंगे 5। अब देखिए 5 से अगर हम लोग इसे कैंसिल आउट करेंगे तो फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, मतलब 30 टाइम्स जाएगा ये, तो हमारा जो average वैल्यू आ जाएगी वो हमारी आ जाएगी 30। देखिए हमारी जो average वैल्यू आई वो क्या आई, 30। अभी देखिए अभी मैं आपको एक मेथड बताऊंगा जब आपको ये सम भी नहीं करना पड़ेगा, ये जो हम लोग सम कर रहे हैं ये भी नहीं करेगा, हम लोग सिर्फ सीरीज देख के average वैल्यू बता देंगे कि उस सीरीज की average वैल्यू क्या होगी। तो देखिए एक, एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि अगर हम लोगों के पास कोई और क्वेश्चन दे रखा हो तो आप लोग समझ गए कि हमारे पास ये सीरीज दे रखी थी, ये सीरीज दे रखी थी हम लोगों के पास और इससे हम क्या average वैल्यू पूछी थी, तो हम लोगों ने क्या किया, सिंपली जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थे, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन मतलब राशियों का जो योग था, इन सबको हमको आपस में जोड़ देना था। जो हमारी ये दी गई राशियां थी इनको सबको आपस में जोड़ देना था और ये कितनी राशियां थी उससे भाग दे देना था। तो हम लोगों ने क्या किया, इसका सम निकाला, इन राशियों का सम निकाला और उसको पाँच से क्या दे दिया, भाग दे दिया। और जब हम लोगों ने इसे भाग दिया तो हमारी जो average वैल्यू आई वो हमारी तीस आई, यानी जो हमारा औसत आया वो आया तीस। इसे हम लोग माध्य क्यों कहते हैं? अब देखिए ये जो सीरीज है इसके मिड में कौन सा है, मिड में थर्टी है। तो देखिए हमारा average, देखिए पांच सीरीज में क्या आया, हमारा average आया थर्टी, तो इसीलिए हम लोग इसको माध्य भी कह देते हैं, मीन। एक और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। चलिए, जैसे हमारे पास कुछ और सीरीज दे रखी हो, अगर दे रखा हो तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस और एक सौ पचास। अब देखिए का औसत क्या होगा, अगर हमसे इसकी average वैल्यू पूछी जाए तो क्या होगा। अब देखिए थर्टी का मल्टीपल है। अभी हम लोग इस, एक क्वेश्चन आएगा जिसमें हम लोगों के पास दे रखा होगा find the multiple, find the average value of multiple of six, या कोई भी नंबर दे दे, उसके जो गुणज होंगे उसके गुणजों के क्या होगा, योग क्या होगा, यानी average क्या होगा। तो देखिए हमारे पास सीरीज दे रखी है, तो सिंपली अगर हम लोगों को average निकालना है तो हम लोग कैसे निकालेंगे, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन कर देंगे, तो यानी सबको ऐड कर देंगे आपस में, तो तीस प्लस साठ प्लस नब्बे प्लस एक सौ बीस प्लस एक सौ पचास, ये हमारा हुआ बटे जो हमारी संख्या है, कुल संख्या हमारी कितनी है, पाँच है, पाँच से हम लोग इसको दे देंगे भाग। इसको जब हम लोग फर्दर सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, जब हम इनको आपस में ऐड करेंगे तो आएगा साठ और तीस नब्बे हुआ, और नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी, और ये हमारा आया दो सौ सत्तर, दो सौ सत्तर, और ये हमारा आया एक सौ अस्सी। अब जब हम लोग इसे आपस में जोड़ेंगे तो हमारा आएगा जीरो और सात, और सात और आठ हमारा आएगा पंद्रह का पाँच, कैरी हमारा गया एक और तीन एक चार, ये हमारा चार सौ पचास बटे पाँच आया। अब जब हम लोग इसे कैंसिल आउट करेंगे तो हम लोग इसे कैसे, फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव होता है, तो हमारी average वैल्यू क्या आई, नब्बे। अब देखिए हमारी जो सीरीज थी उसमें जो मिडिल टर्म था वो क्या था हमारा, नाइन्टी था, तो यही हमारी क्या हो गई average वैल्यू। इसीलिए हम लोग इसे माध्य कहते हैं कि मतलब हमको एक मीन वैल्यू निकालनी पड़ती है, average वैल्यू निकालनी पड़ती है किसी भी दी गई सीरीज की। तो इसे भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। फिर हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज देखते हैं average की।
चलिए अब हम लोग देखते हैं कुछ प्रॉपर्टीज average की। तो देखिए प्रॉपर्टीज में हमसे कह रखा है, अब देखिए पहली प्रॉपर्टी क्या है average की, प्रॉपर्टी में कह रखा है when consecutive even number, odd number और मल्टीपल ऑफ ए नंबर और नंबर्स विद इक्वल डिफरेंस और consecutive number are given in the series. देखिए हमसे कह रखा है जब लगातार सम संख्याएं, विषम संख्याएं, किसी संख्याओं के गुणज और संख्याओं का अंतर या क्रमागत या लगातार संख्याएं दी गई हो तब, जब हम लोगों के पास सम संख्याएं, विषम संख्याएं, किसी संख्या का गुणज जब दिया गया हो तब हम लोग कैसे उन, उन नंबर्स का average निकालेंगे। तो हिंदी वाले लिख लें, जब लगातार सम विषम किसी संख्या के गुणज या संख्याओं के बीच का अंतर दिया गया हो तब। अब हम लोगों से ये कह रखा है कि जब लगातार सम संख्याएं, विषम संख्याएं या किसी भी संख्या के गुणज दे रखे हो, किसी भी संख्या के गुणज दे रखे हो, गुणज यानी मल्टीपल दे रखे हो, देखिए मल्टीपल्स ऑफ नंबर दे रखा हो या किसी भी संख्या के बीच का अंतर दिया गया हो यानी डिफरेंस दिया गया हो, तब हम लोग क्या करेंगे, कैसे उस उन डिजिट्स का हम लोग या उन सीरीज का हम लोग average निकालेंगे। तो पहला पॉइंट देखिए दे रखा है when the count of consecutive number is odd, जब जो हमारी जो सीरीज होगी वो अगर ऑड होगी, जब हमारी दी गई जो सीरीज होगी वो हमारी कैसी होगी, ऑड होगी, तो हम लोग उसे कैसे सॉल्व करेंगे।
चलिए अब हम लोग देखते हैं। तो देखिए पहला हम लोगों के पास एग्जाम्पल भी दे रखा है, इसी एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं। लिखा है when the count of consecutive number is odd, जब जो हमारे पास दी गई संख्याएँ हों वो हमारी ऑड हो। चलिए लिखा है when the consecutive count of numbers is odd, जब हमारी जो दी गई संख्याएँ हों वो अगर विषम हो, जो संख्याएँ हों विषम हो हमारी, तब हम लोग उन, उन डिजिट्स का हम लोग कैसे निकालते हैं average. जो हमारी दी गई संख्याएँ हों वो अगर विषम संख्या हो तो हम लोग उसका जो average होगा यानी औसत होगी वो हम लोग कैसे निकालेंगे। तो देखिए एग्जाम्पल हमारे पास दे रखा है, find the average value, find the average value of सात आठ ग्यारह तेरह। देखिए अब हम लोगों के पास क्या सीरीज दे रखी है, सात आठ ग्यारह तेरह और पंद्रह, ये दे रखी सीरीज हमारे पास, ये सीरीज दे रखी है। यहाँ पे आठ नहीं होगा, आप लोग इसे करेक्ट कर लीजिएगा, यहाँ पे नौ होगा, ये जो आठ है ये नहीं होगा, यहाँ पे नौ होगा, कंटेंट में थोड़ा सा गलती हो गई, यहाँ पे नौ होगा, तभी तो इसका डिफरेंस कॉमन होगा। अब देखिए हम लोग के पास जो सीरीज दे रखी है, अभी हम लोगों के पास ऐसी सीरीज थी तो हम लोग क्या कर रहे थे, ऐड कर रहे थे ना, इसे पूरा ऐड करके और जो नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन थी हमारी उससे डिवाइड कर रहे थे। अब देखिए हमें सिंपली क्या करना है, जब हमारे पास count of consecutive odd number दे रखा हो, मतलब विषम संख्या दे रखी हो, तो हम लोगों को क्या करना है, then the number right in the middle is the average value of the given series. देखिए तो जो नंबर हमारे बिल्कुल बीच में होगा, पहले आप डिफिनीशन समझे, when the count of consecutive number is odd, तो हम लोगों को नंबर नहीं देखने ऑड नंबर है, हम लोगों की जो सीरीज दे रखी है ये सीरीज कितने नंबर की है, एक दो तीन चार और पांच। तो ये देखिए हमारे ये सारे नंबर, अब इनको काउंट करिए, पांच हमारा ऑड डिजिट होता है, तो ये नम, सीरीज नंबर जो सीरीज दे रखी है उसकी काउंटिंग पूछी है, वो हमारे पास दे रखी है ऑड। तो देखिए तो हमारी जो average वैल्यू होगी, जब हमारी जो नंबर सीरीज होगी उनके जो नंबर्स होंगे वो ऑड होंगे, तो हमारी जो average वैल्यू होगी वो हमेशा मिड टर्म होगी, यानी कि ग्यारह होगी। तो इस क्वेश्चन की जो हमारी average वैल्यू होगी वो हमारी हो जाएगी ग्यारह। तो सिंपली देखिए हम लोगों के पास सीरीज दे रखी थी, हम लोग सीरीज के नंबर्स गिन लेंगे कितने नंबर्स हैं। अगर वो नौ नंबर हैं तो जो हमारा मिडिल टर्म होगा यानी कि नौ, नौ का मिडिल टर्म हो जाएगा हमारा पाँच, तो जो हमारा पाँच होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा हो जाएगा average हो जाएगा उसका। अब देखिए यहाँ पे पांच था तो जो हमारा जो तीसरा नंबर था वो हमारा क्या हो गया, average सीरीज, average हो गया ऑफ द सीरीज। या आप इसे अगर सॉल्व करके निकालना चाहें तो हम निकाल सकते हैं, सात नौ सात, नौ, ग्यारह, तेरह और पंद्रह, ये दे रखा है बटे पाँच। टोटल हम लोगों का पाँच है। अगर हम लोग इसे फर्दर सॉल्व करें तो हमारा आएगा पाँच तीन आठ, आठ एक नौ और नौ नौ अठारह और अठारह सात, अठारह सात हमारा हो जाएगा पच्चीस, तो पाँच आएगा, पच्चीस का हमारा पाँच आएगा। और फिर हम लोग देख लें एक दो तीन और तीन एक हमारा क्या आएगा, चार आएगा, पाँच आया हमारा। अब हम लोग जब इसे पाँच से डिवाइड करेंगे तो देखिए हमारे कितने टाइम जा रहा है, तो देखिए फाइव का फाइव वन ज़ा फाइव और ये हमारा इलेवन टाइम जा रहा है, तो हमारा जो average वैल्यू आई क्या आई, ग्यारह। लेकिन हम लोगों ने क्या किया, सिंपली जब सीरीज देख ली, सीरीज का जो हमारा मिड टर्म था वो ग्यारह था, तो हम लोगों की जो average वैल्यू हो जाएगी वो भी ग्यारह हो जाएगी। इसी तरह देखिए हम लोगों के पास एक और क्वेश्चन दे रखा है, उसको भी हम लोग चेक कर लेते हैं। एक क्वेश्चन और दे रखा है, क्वेश्चन हम लोगों के पास दे रखा है, find the average value, find the average value of series तेईस, पच्चीस, सत्ताईस, उनतीस और इकतीस। देखिए अब देखिए ये एक ऑड नंबर है, पांच नंबर है, हम लोगों के पास पांच नंबर है, यानी कि ये जो दी गई सीरीज है हमारी ऑड है, तो हमारी जो average वैल्यू होगी सिंपली क्या होगी, पच्चीस सत्ताईस होगी, क्योंकि जो हमारा सत्ताईस है वो हमारी मिड वैल्यू है। तो जब कभी भी हम लोगों को ऑड नंबर की सीरीज हो, जब सीरीज का जो काउंट है हमारा वो ऑड नंबर हो, तो जो हमारा average वैल्यू होती है वो हमारी middle term of the series होती है, यानी mid term of the series होती है। अगर हम लोगों के पास कोई भी सीरीज दे रखी हो कॉन्सेक्यूटिव नंबर की, देखिए इसको इरेज कर देते हैं, अब आप लोग खुद से बना सकते हैं। देखिए कोई भी कॉन्सेक्यूटिव नंबर दे रखे हो, अगर हम लोगों के पास दे रखा है, आप कोई भी कॉन्सेक्यूटिव नंबर ले लीजिए, लिख रखा है दो, कॉन्सेक्यूटिव नंबर हम लोगों के पास दे रखी है सीरीज दो, चार, छः, आठ और दस। अब देखिए ये हम लोगों के पास एक कॉन्सेक्यूटिव नंबर की सीरीज दे रखी है और इसका काउंट क्या है हमारा, ऑड नंबर है, पांच है ना, तो ऑड नंबर हो गया इसका हमारा काउंट। तो पहले हम लोग ऐसे ही देख लेते हैं कि हमारा स्टेटमेंट क्या कह रहा है कि जो हमारा मिड टर्म होगा यानी कि सिक्स, वो इसकी क्या हो जाएगा, average वैल्यू हो जाएगा, average वैल्यू हो जाएगा सिक्स हमारा। अब हम लोग इसे कैलकुलेट करके भी देख सकते हैं क्या यही हमारी average वैल्यू है। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, इन सबको ऐड करेंगे, तो दो, चार, छः, आठ और दस, और हम लोग इससे क्या कर देंगे, फाइव से कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, number of observation upon total observation कर देंगे हम लोग। देखिए अब हम लोग ऐड करते हैं अट्ठारह, अट्ठारह छः चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस और अट्ठाईस दो हमारा होता है तीस, तो हमारी जो टोटल वैल्यू आई वो तीस आई। तो हम लोग इस तीस को नीचे लिख लेंगे और इसको हम लोग डिवाइड करेंगे पाँच से, जब हम लोग फाइव से इसको डिवाइड करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी, फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, तो यानी हमारी जो average वैल्यू आ रही है छः। तो देखिए उससे भी हम लोगों की average वैल्यू छः आ रही है, यानी कि जो हमारा ये दिया गया स्टेटमेंट था when the count of consecutive number is odd, जब दी गई जो श्रृंखला है उसकी गिनती ऑड नंबर हो यानी विषम संख्या हो, तो जो हमारी average होती है यानी जो हमारा औसत होगा वो हमारी कौन सी होगी, मिडिल वैल्यू होगी। तो देखिए हम लोगों का इसका आंसर हम लोगों ने क्या निकाल लिया, डायरेक्टली सिक्स। अब देखिए हम लोगों को सॉल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी, हम लोग क्या करेंगे सिर्फ सीरीज को गिन लेंगे। अगर वो ग्यारह है तो उसका मिडिल टर्म हम लोग निकालेंगे, ऑड नंबर है। अगर वो जो सीरीज दे रखी है वो हमारी तेरह दे रखी है तो हम लोग उसका मिडिल टर्म निकालेंगे। सिंपली हम लोगों को क्या करना है, नंबर्स गिनने हैं, जो हमारा मिडिल टर्म होगा वही उस सीरीज की average वैल्यू हो जाएगी। बस एक चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है, जो हमारी दी गई सीरीज हो वो कॉन्जिक्यूटिव हो। कॉन्जिक्यूटिव मतलब होता है कि जिनका डिफरेंस कॉमन हो, कॉमन डिफरेंस हो। देखिए यहाँ पे भी डिफरेंस दो का, यहाँ पे भी डिफरेंस दो का, यहाँ पे भी डिफरेंस दो का, और यहाँ पे भी डिफरेंस दो का, यहाँ पे भी डिफरेंस दो का। ऐसे ही हमारे देखिए यहाँ पे भी डिफरेंस पच्चीस और तेईस में दो का था, पच्चीस और सत्ताईस में भी हमारा जो डिफरेंस था वो दो का था, उनतीस में भी और इक्कीस इकतीस में भी। यानी हमारे पास ये जो सीरीज देनी चाहिए वो कॉन्जिक्यूटिव नंबर हो जिनका डिफरेंस कॉमन हो। अगर ये डिफरेंस कॉमन नहीं होगा तो हमारी जो average वैल्यू होगी वो मिडिल टर्म नहीं होगी, तब हम लोगों को ऐड करके और डिवाइड करना पड़ेगा। प्रॉपर्टीज हमारी किसी प्रॉपर चीज पे लगती है ना। चलिए अब हम लोग देखते हैं अपनी नेक्स्ट प्रॉपर्टी को। तो नेक्स्ट प्रॉपर्टी हम लोगों के पास दे रखी है, अब लिखा है व्हेन द काउंट, अब देखिए हमारे पास नेक्स्ट प्रॉपर्टी दे रखी है when the count of the consecutive number is even, जब जो संख्याओं की गिनती है वो हमारी कैसी हो, सम संख्या हो। When the count of consecutive number, देखिए कॉन्सेक्यूटिव नंबर दे रखा है क्वेश्चंस में, पॉइंट में ये भी दे रखा है कॉन्सेक्यूटिव नंबर। कॉन्सेक्यूटिव नंबर अभी मैंने क्या बताया, जिनका जो डिफरेंस होगा वो कॉमन होगा। वो अगर हमारी अब जब सीरीज जो है वो हमारी इवन हो, यानी कि जो हमारी संख्या दी गई हो वो हमारी सम संख्या हो, तब हम लोग उसका average कैसे निकालेंगे। तो देखिए हमारे पास एक एग्जांपल दे रखा है, find the average value of the series तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस और तेईस। तो हम लोग अपनी सीरीज नोट डाउन कर लेते हैं। सीरीज हम लोगों के पास दे रखी है तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस और तेईस। ये हम लोगों के पास सीरीज दे रखी है हम लोगों की, ये हम लोगों की सीरीज दे रखी है। अब देखिए इस जो सीरीज होगी इसका जो काउंट है, देखिए इवन है, इसका जो काउंट है इसका देखिए इस सीरीज का जो काउंट है वो इवन है, एक दो तीन चार पाँच और छः, मतलब ये हमारी एक इवन सीरीज है, इसकी जो काउंट है वो इवन है। तो जो देखिए जब हम लोगों के पास इवन काउंट हो तो क्या होता है, then the number between exactly two numbers in between is the average value of the given series. अब देखिए इसका कहने का मतलब क्या है कि जब हमारी इवन सीरीज दे रखी हो तो हम लोगों के जो बीच के दो नंबर हैं, देखिए हमारे जो बीच के नंबर हैं वो हमारे सत्रह और उन्नीस हैं, जो हमारे बीच के नंबर हैं वो हमारे सत्रह और उन्नीस हैं। तो जो हमारे जो बीच के दो नंबर होंगे इसके जो बीच की वैल्यू होगी यानी कि अट्ठारह, वही हमारी क्या हो जाएगी, average वैल्यू हो जाएगी, वही उस सीरीज की क्या हो जाएगी, average वैल्यू हो जाएगी। तो देखिए कह रखा है जब कोई भी इवन सीरीज दे रखी हो हम लोगों के पास, देखिए समझिए इस चीज को कैसे, एक बार मैं आपको पचास बार समझाऊंगा, समझिए। देखिए हमारे पास इवन सीरीज दे रखी थी, इवन सीरीज जब हमारे पास दे रखी हो और हमसे average वैल्यू पूछा जाए तो हम लोग कैसे निकालेंगे, जो बीच की दो वैल्यू होंगी, जैसे हमारी जो सत्रह और अठारह, सत्रह और उन्नीस, ये हमारी बीच की दो वैल्यू है, सत्रह उन्नीस हमारी बीच की दो वैल्यू है, तो हमको उसको नोट डाउन कर लेना है बीच की दो वैल्यू को, और उन दो जो बीच की दो वैल्यू होंगी उसके बीच की जो वैल्यू होगी, मिडिल टर्म होगा जो उसका, वही हमारी क्या होगी, उस सीरीज की हमारी average वैल्यू हो जाएगी। जैसे एक हम लोग कोई और ले लेते हैं, आप लोग के बताने के लिए एक छोटा एग्जांपल ले लेते हैं पहले। जैसे हम लोगों ने अभी लिया था दो चार छः आठ दस और बारह। अब देखिए पहले हम लोगों ने छः डिजिट का, पांच डिजिट का लिया था, अब जो हमारा काउंट है वो कितना हो गया, वो हमारा काउंट हो गया छः का। तो देखिए अब हमने अभी क्या बताया, अब देखिए पहले हम लोग इसको नॉर्मली सॉल्व कर लेते हैं। तो नॉर्मली जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, इन सबको आपस में ऐड करेंगे और डिवाइड कर देंगे पाँच से छः से। जब हम लोग इसको आपस में ऐड करेंगे और छः से डिवाइड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, बाईस, दस बारह बाईस, और बाईस आठ हमारा होता है तीस, और तीस से छत्तीस, छत्तीस चार छियालीस, और हमारा आएगा बयालीस, बयालीस आएगा। बयालीस को जब हम लोग छः से डिवाइड करेंगे तो सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू होता है, तो हमारा ये सात बार में जा रहा है कट, तो हमारी average वैल्यू क्या आई, सात आई, सात हमारी average वैल्यू हुई। पर जो हमारा जो स्टेटमेंट कह रखा है कि हम लोगों को क्या देना है, जब इवन नंबर की काउंट दे रखी हो तो average वैल्यू हम लोग कैसे निकालेंगे, बीच के दो टर्म हम लोग लेंगे, तो सात और आठ हम लोग ने लिया, छह और आठ हम लोग ने लिया। अब छह और आठ का मिडिल टर्म क्या होगा, सात होगा, तो सिंपली हम लोग ऐसे ही सात लिख सकते हैं कि हमारी जो सात होगी वो इस सीरीज की average वैल्यू होगी। देखिए कितनी आसानी से क्वेश्चन हो गया, आपको ऐड भी नहीं करना पड़ा। आप लोग सिर्फ मिड, मिड के टर्म देख लेंगे, जो बीच के नंबर होंगे उनके बीच वाला जो नंबर होगा वही हमारी क्या हो जाएगी, औसत हो जाएगी दी गई श्रृंखला की, वही हमारी सीरीज की जो होगी average वैल्यू हो जाएगी। जैसे हमारे पास एक और एग्जांपल दे रखा है, find the average value, find the average value of the series, ये सीरीज दे रखी है। अब देखिए इसका हम लोग सिर्फ काउंट कर लेते हैं, हम लोग इसमें क्या करेंगे, सिर्फ काउंट कर लेते हैं। तो हमारे पास दे रखा है पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन और साठ। देखिए पहली चीज हम लोगों को क्या नोटिस करनी, क्या ये कंसेक्यूटिव है? हाँ तो है, क्योंकि सबके बीच का डिफरेंस क्या है, जो हमारा पांच का डिफरेंस आ रहा है। अब देखिए हम लोग इनको गिन लेते हैं तो हमारा आएगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। अब देखिए आठ है, आठ है, यानी हमारी जो दूसरी कंडीशन है वो भी फॉलो कर रही है कि जो सीरीज का जो काउंट है वो हमारा आठ है। तो हम लोग क्या करेंगे, अब बीच के दो ले लेंगे। अगर हमको इस सीरीज का average चाहिए होगा तो हम लोग क्या करेंगे, मिडिल के दो टर्म ले लेंगे। तो इस सीरीज के जो बीच के दो टर्म होंगे वो हमारे होंगे चालीस और पैंतालीस। हमारे जो मिडिल के टर्म होंगे वो हमारे आएंगे चालीस और पैंतालीस आएंगे। अब देखिए हम लोगों ने मिडिल के टर्म निकाल लिए। अब हमको इसका अगर average निकालना होगा तो हमको मिड टर्म जो होंगे दो, उसके बीच वाला टर्म चाहिए, तो हमारा जो average हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा, बयालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। पाँच का आधा दो पॉइंट पाँच होता है। ऐसे ही देखिए पाँच का डिफरेंस जब दे रखा था तो चालीस और पैंतालीस के बीच का डिफरेंस बयालीस पॉइंट पाँच हो जाएगा। वही हमारी इस दी गई सीरीज का क्या हो जाएगा, average भी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे बयालीस पॉइंट पाँच है, वही हमारी दी गई सीरीज का average वैल्यू भी हो जाएगी। तो आप लोग समझ गए होंगे, जब हमारे पास ऑड दे रखा हो तो हमको क्या करना है, जो बीच वाला टर्म होगा वो हमारी average वैल्यू हो जाएगी। लेकिन जब हम लोगों के पास इवन काउंट दे रखा होगा तो जो दो बीच की वैल्यू होंगी उसके जो मिडिल टर्म होगा वही हमारी क्या हो जाएगी, average वैल्यू हो जाएगी। चलिए अब हम लोग अपना नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। आप लोग इसे नोट डाउन कर सकते हैं, ऐसे समझ सकते हैं। देखिए आप लोग मैथ्स को समझिए, समझने की कोशिश करिए। मैंने ये सीरीज थी, अगर मैं आपको चाहता तो डिफिनीशन भी बता देता पूरी और बाइंड अप कर देता जल्दी से, लेकिन एक एक चीज समझाई कि आपकी ये कैसे आई। तो सत्रह उन्नीस को हम लोगों ने लिया, फिर इसके जो बीच का टर्म था वो हमारी average वैल्यू हुई। तो इसे समझिए, नोट डाउन करने की कोई जरूरत नहीं है, बस आप लोग इसे समझ जाइए कि क्या होता है। अब हम लोगों के देखिए क्वेश्चन कितना आसानी से हो जाएगा। अगर हम लोगों के पास कोई सीरीज दे रखी है तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, उसके काउंट को काउंट कर लेंगे। अगर वो ऑड होगी तो जो हमारा मिड टर्म होगा वो हमारी average वैल्यू हो जाएगी, और अगर वो जो उसका काउंट होगा वो हमारा इवन होगा तो हमारी कौन सी वैल्यू हो जाएगी, जो बीच की दो वैल्यू होंगी उसके बीच वाली जो वैल्यू होगी वो हमारी क्या हो जाएगी, average वैल्यू हो जाएगी उस सीरीज की। चलिए अब हम लोग इसके बाद देखते हैं एक और प्रॉपर्टी। इसके बाद हम लोगों को प्रॉपर्टी दे रखी है। देखिए ये प्रॉपर्टी दे रखी है हम लोगों को, ये प्रॉपर्टी दे रखी है। देखिए हमसे क्या कह रखा है, when the average value of number is given, when the average value of number is given and we have to add और subtract, add और subtract each number, multiply और divide each number by another number, then these all operation are done with the help of average. देखिए अभी आप लोगों ने जब पहला मैंने शुरू किया था average, तो हमने कहा था कि जब हमको कोई भी वैल्यूज दे रखी हो अगर और हम लोगों से अगर उसका average दे रखा हो और उसमें अगर हम लोग कुछ भी घटाते हैं या जोड़ते हैं या सब्ट्रैक्ट करते हैं या ऐड करते हैं या मल्टीप्लाई करते हैं तो उससे हमारे average वैल्यू पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। यही ये कहना चाह रहा है कि अगर हम लोग किसी भी वैल्यू को या average वैल्यू जो दे रखी होती है, अगर हम लोग वैल्यूज में कोई भी चीज़ ऐड करते हैं या माइनस करते हैं तो हमारा जो average होता है उस पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। जैसे यहाँ पे दे रखा है, देखिए यहाँ पे दे रखा है कि तीन लोग हैं, नितिन, रॉबिन और हमारे आकाश, ये तीन लोग हैं और इनकी जो average वैल्यू है ये दे रखी है, ये हमारी इनकी average वैल्यू दे रखी है। अब देखिए पहले इनको क्या किया, इनकी जो average वैल्यू थी, जो इनिशियल average वैल्यू थी चालीस, पचास, ये इनकी वैल्यूज थी और साठ। देखिए अब तीन नंबर है, तीन नंबर है, अभी हम लोगों ने क्या सीखा था, जो काउंट होगा अगर वो ऑड होगा तो देखिए जो बीच की वैल्यू होगी वो हमारी average होगी। तो देखिए यहाँ पे हमारा पचास average है, तीन नंबर का काउंट था हमारे पास दे रखा है चालीस, पचास और साठ। इसका अगर हमसे average पूछा जाए तो इसका average हमारी मिडिल वैल्यू हो जाएगी पचास, यानी इसका average हो जाएगी, इसका जो average हो जाएगी वो हमारी पचास हो जाएगी। अगर हम लोगों के पास तीन टर्म दे रखे हैं, इसका जो average टर्म हुआ वो हमारी average वैल्यू क्या हो गई, मिडिल टर्म हो गई, क्योंकि ये तीन काउंट है यानी ऑड नंबर का काउंट है। अब देखिए दूसरे स्टेप में हम लोगों ने क्या किया, पांच ऐड किया, मतलब इस सीरीज में पांच ऐड किया। अगर हम लोगों ने इस जो दी गई सीरीज में हम लोगों ने पांच का एडिशन कर दिया तो क्या इससे हमारे average पे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं। अब देखिए कैसे नहीं पड़ेगा, हम लोगों ने जब इसमें पांच का ऐड किया तो हमारा ये आया पैंतालीस, ये हमारा आया पचपन और ये हमारा आया साठ। तो जो इसकी average वैल्यू हमारी आएगी, अब अब इसकी जो average वैल्यू होगी ये भी हमारी तब भी मिडिल टर्म होगी पचपन, यही हमारी average वैल्यू आई। जो हमारी average वैल्यू आई फिर भी हमारी पचपन आई, यानी जो हमारा average रह रहा है वो कांस्टेंट रह रहा है, जो मिडिल टर्म है वही हमारी average आ रही है। फिर हम लोग क्या करें, अगर इसमें कुछ एक और ऑपरेशन अप्लाई कर दें, अगर हम लोग इसमें डिवाइड कर दें, अगर हम लोग इसमें डिवाइड कर दें पाँच से, तो हमारी जो वैल्यू होंगी वो क्या आएंगी, अगर हम लोग इसमें पाँच से डिवाइड कर दें तो हमारी आएगी नाइन, ये हमारी आएगी ग्यारह और ये आएगी फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव टू ज़ा टेन, मतलब ये हमारी आएगी बारह। तब हमारी जो दी गई average वैल्यू होगी वो क्या होगी, मिडिल टर्म होगी यानी ग्यारह होगी। तो देखिए कहने का मतलब है अगर हमारे पास कोई भी वैल्यूज दे रखी हो, अगर हम लोग उसमें कुछ भी ऑपरेशन अप्लाई करते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवाइड, तो हमारी average वैल्यू पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। हमारी जो average वैल्यू होगी वही होगी, मिडिल टर्म ही होगी अगर वो average वैल्यू है पूरी सीरीज की। तो यहाँ पर भी देखिए हम लोगों की जो average वैल्यू है वो ग्यारह है, तो यही बस मैं समझाना चाहता था कि जो अगर हम लोग कोई भी ऑपरेशन average पे अप्लाई करते हैं या उस सीरीज पे अप्लाई करते हैं तो जो हमारा जो इनिशियल average होता है, अगर इनिशियल average हमारा मिडिल टर्म है तो कोई भी ऑपरेशन हम लोग अप्लाई करेंगे तो तब भी हमारा जो इनिशियल average आएगा वो हमारा मिड टर्म ही आएगा। चलिए इस पे एक एग्जांपल दे रखा है, इसको नोट डाउन कर लीजिए, वैसे बना है वहाँ पे चार्ट, इस चार्ट को आप लोग कि हम लोग average वैल्यू पे कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं तो हमारे average पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। चलिए अब हम लोग अपना नेक्स्ट देखते हैं। इसी के बेसिस पे एक एग्जांपल दे रखा है। देखिए एग्जांपल क्या दे रखा है हम लोगों पर समझते हैं। देख रखा है if the average value of 20 numbers is 60, मतलब 20 नंबरों की जो average वैल्यू है, औसत है, वो 60 है। If in each number there is addition of 5, what will be the average value of average value. अब देखिए हमारे पास ऐसे नंबर दे रखे थे, 20 नंबर दे रखे थे, 1 2 3, ऐसे ही 4 20 तक के हम लोगों के पास नंबर दे रखे थे। और इसकी जो average वैल्यू थी इन नंबर्स की, जो average वैल्यू थी, average वैल्यू थी वो हमारी क्या थी, 60। Average वैल्यू हमारी 60 थी। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जो हमारी 60 average वैल्यू है इसी में हम लोग क्या कर देंगे। अब हम लोगों को देखिए, हम लोगों ने लास्ट में क्या देखा, अब हमको इसमें 5 ऐड करना है, हर नंबर में 5 ऐड करना है। तो इससे हमारी average वैल्यू पे कोई फर्क थोड़ी ना पड़ेगा। अगर हमारी इसकी average वैल्यू 20 की कोई वैल्यू 10 आ रही होती, हम लोगों ने एज्यूम कर लिया 10 आ रही होती, अगर हम लोग उस पर 5 ऐड करते तो हमारी क्या होती है, average वैल्यू 15 रहती, लेकिन उसकी पोजीशन थोड़ी ना चेंज हो जाती, उसकी पोजीशन 10 ही रहती। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जो हमारी 60 होगी इसमें हम लोग 5 ऐड कर देंगे तो जो हमारी average वैल्यू आ जाएगी, अब न्यू average वैल्यू आएगी 65 आ जाएगी। देखिए यही क्या रखा है, average वैल्यू हमारे पास दे रखी थी 60, एडिशन इन ईच वैल्यू हम लोगों को करना है 5 का, तो हम लोग क्या करेंगे, हेंस average वैल्यू हम लोगों ने अभी क्या पढ़ा, पूरे में average जो हमारा दिया है उसमें हम लोग 5 का एडिशन कर देंगे तो हमारी average वैल्यू आ जाएगी 65। तो हम लोग के पास अगर सीरीज की कोई भी एडिशन करना हो, सीरीज में हम लोगों को कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म करना हो, तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली जो हमारा जो average होगा, जो निकाला हुआ average होगा, उसी में हम लोग उस ऑपरेशन को परफॉर्म कर देंगे और वही हमारी average वैल्यू आ जाएगी फिर से नई सीरीज की। क्या रखा है, क्वेश्चन नोट डाउन कर लीजिएगा, average का ही क्वेश्चन है, हम लोगों से पूछा गया था लास्ट ईयर।
देखिए अब हमसे पूछा गया है छह लगातार विषम संख्याओं का औसत 28 है, छह लगातार विषम संख्याओं का का औसत 28 है, तो सबसे छोटी संख्या बताओ। अगर हमसे छह लगातार विषम संख्याओं का औसत 28 है तो सबसे छोटी संख्या बताओ। तो हमसे जो स्मॉलेस्ट वैल्यू है वो पूछी गई है, सबसे छोटी संख्या बताओ। ये क्वेश्चन दे रखा है, ये हम लोगों के पास क्वेश्चन दे रखा है। तो चलिए देखते हैं इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। अब देखिए से विषम संख्या पूछी, यानी हमारे पास ऑड नंबर पूछा गया है, ऑड नंबर पूछा गया है। तो देखिए अगर उनका औसत 28 है तो अभी हम लोगों ने क्या सीखा था, जब संख्याओं का जो काउंट होगा वो ऑड होगा, हमारा जो संख्याओं का हमारा जो काउंट होगा वो हमारा ऑड होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, ऑड हम लोग करेंगे तो हम लोग जो संख्याओं का काउंट होगा तो हम लोग 28 लिख लेंगे। हम लोगों ने अपनी जो वैल्यू लिखी वो 28 लिखी, 28 हम लोगों की मिडिल वैल्यू हो गई। देखिए अब देखिए अब ऑड में भी तो डिफरेंस, ऑड और इवन में डिफरेंस तो दो ही का होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, जो हम लोग मिडिल वैल्यू, अब देखिए हम लोगों से छह संख्याएँ पूछी गई हैं, छह लगातार संख्याएँ पूछी गई हैं, तो हम लोगों की जो छह संख्याएँ हो जाएँगी वो क्या हो जाएँगी। अब देखिए 28 में से अगर हम लोग दो कम करेंगे तो हमारे आएगा 26, और फिर हमसे आएगा हमारा 26 में जब हम लोग दो कम करेंगे तो हमारा आएगा 24। ऐसे ही अगर हम लोग इधर 28 में दो बढ़ाएँगे तो हमारा आएगा 30, और फिर हमारा आएगा 32। देखिए ये देखिए हमारी जो सीरीज है वो ऑड नंबर की बन गई, ये हमारी जो श्रृंखला ऑड नंबर है, तभी तो इसका जो average है वो हमारा 28 आया है। और हमसे क्या पूछा गया, सबसे छोटी वैल्यू बताओ, तो हमारी सबसे छोटी वैल्यू हो जाएगी 24। तो इस क्वेश्चन का हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 24 हो जाएगा। देखिए हम लोगों के पास क्या कह रहे हैं, छह विषम संख्याओं का औसत 28 है, 28 है तो 28 में हमसे सबसे छोटी पूछी गई तो हम लोगों ने 28 इसकी average वैल्यू मान ली और 28 से दो कम कर दिया, दो बढ़ा दिया। हम लोगों ने क्या पढ़ा था, जब कोई भी ऑड नंबर, ऑड नंबर का काउंट दे रखा तो जो हमारी जो मिडिल वैल्यू होती वही उसका average होती। तो 28 को हम लोगों ने क्या मान लिया, average वैल्यू मान ली, और सबसे छोटी इससे हम लोगों ने मान ली 24, तो हमारी जो 24 होगी वो हमारी सबसे क्या हो जाएगी, इसका आंसर हो जाएगी। अब हम लोग देखते हैं एक दूसरा क्वेश्चन। चलिए अब हम लोग एक नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करते हैं।
क्वेश्चन दे रखा है, जब छह लगातार विषम संख्याएं का औसत 28 है तो सबसे छोटी संख्या बताओ, ज्ञात करो। अब देखिए हम लोगों के पास क्या पूछा गया है कि जब छह विषम संख्या हम लोगों को देनी है, यानी मतलब हम लोगों को क्या लेनी है, ऑड नंबर्स लेने हैं। विषम संख्या यानी ऑड नंबर्स हम लोगों को लेने हैं छह ऐसे जिनका जो हम लोगों को average दे रखा है, जिनका जो average दे रखा है वो हमें कितना दे रखा है, 28 दे रखा है। छह जो ऑड नंबर्स हैं उनका average हम लोगों को 28 दे रखा है। अब सोचिए जब देखिए छह संख्या है यानी जो हमारा जो काउंट होगा वो इवन जाएगा, छह संख्या है तो इनका जो काउंट जाएगा इवन जाएगा। और इवन में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, जब किन्हीं भी संख्याओं का काउंट इवन जाता है तो जो जो बीच की दो वैल्यू होती है उसके बीच वाली वैल्यू average होती है। अब हमारे पास average दे रखा है 28 और ये किसके बीच में आती है, 27 और 29 के बीच में, 27 और 29 के बीच में आती है। तो हम लोगों ने 27 लिख लिया और 29 लिख लिया। अब हम लोगों को छह डिजिट चाहिए और कॉन्जिक्यूटिव होनी चाहिए, वो सारी कॉन्जिक्यूटिव होनी चाहिए। तो हम लोग फिर क्या ले लेंगे, फिर हम लोग लेंगे 25 और फिर ले लेंगे इधर 23 और ऐसे ही इधर हम लोग ले लेंगे 31 और फिर ले लेंगे 33। तो देखिए हमारी सारी संख्याएं जो हैं वो भी ऑड हैं, यानी हमारी सारी संख्याएं जो हैं वो विषम बन गई, सारी संख्याएं विषम संख्याएं हो गई। 25 सारी ऑड नंबर्स हैं यहाँ पे, और जो इन संख्याओं का काउंट है वो भी हमारा इवन है, 6 है, यानी जो हमारी संख्याएं हैं वो 6 हैं। और देखिए जब 6 होती है तो जो बीच की संख्या होती है वही हमारी average वैल्यू होती है, संख्याओं के बीच संख्या वाली, इन दोनों की जो बीच की वैल्यू होगी वो भी हमारी average वैल्यू होगी। तो हमारी जो 28 है वो हमारी average वैल्यू हो गई। और हमसे पूछा क्या है, तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करो, तो जो हमारी स्मॉलेस्ट नंबर होगी वो हमारी क्या हो जाएगी, 23। तो जो सबसे छोटी होगी तो हमारी जो क्या होगी, जो 23 होगी वो हमारी क्या हो जाएगी, सबसे छोटी। तो देखिए क्वेश्चन बहुत ईजी था, जब लगातार छह विषम संख्याएं और का औसत 28 है तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। तो हम लोगों ने क्या लिखा, विषम संख्याओं में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, कि जो मिडिल वाली वैल्यू होती है उसके मिडिल वाली जो वैल्यू होती है वही हमारा average वैल्यू होती है। तो हम लोगों को 28 average वैल्यू पता थी, तो हम लोगों ने 28 के आसपास की दो वैल्यूज ले ली, 28 के आसपास की 27 और 29 ले ली। उसी के बेस पे हम लोगों ने क्या बना दिया, सीरीज डेवलप कर दी दो दो के डिफरेंस पे, ये कॉन्जिक्यूटिव होनी चाहिए। तो ऐसे ही हम लोग लगाएंगे क्वेश्चन को, ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो बस हम लोग आज की वीडियो में इतना ही देखेंगे average में। कल हम लोग average के बेसिस पे और क्वेश्चन लगाएंगे और दो तीन प्रॉपर्टीज जो हम लोगों की बची हैं वो हम लोग सॉल्व करेंगे। इस क्वेश्चन को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। बाकी अब हम लोग मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। चलिए thank you, और फॉलो और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much. Radhe Radhe.